नमस्कार मित्रो जैमातादी आज मैं आपको आठ नमंबर मंगलवार को लगने वाले चंदर ग्रहन के विशे में बताऊंगा जोति शास्त के अनुसार इस ग्रहन को ग्रस देख़ग रास चंदर ग्रहन कहेंगे इस प्रित्वी पर यह ग्रहन आठ नमंबर मंगलवार को दोपहर दो बच कर 49 मिंट पर दिखाई देना प्रारंब होगा और इसी दिन शाम को 6 बच कर 20 मिंट पर समाप्त होगा बारत के अलग-अलग राजियों का अलग-अलग समय रहेगा जम्मु कुश्मीर में यह ग्रहन आठ नमंबर मंगलवार को शाम 5 बच कर 30 मिंट पर प्रारंब होगा जानी दिखाई देना शुरू होगा और इसी दिन शाम को 6 बच कर 20 मिंट पर समाप्त होगा कुल अबदीस ग्रहन की 50 मिंट की रहेगी जम्मु कुश्मीर में और ग्रहन का सुतक किसी दिन आठ मंबर मंगलवार को सुबा 8 बच कर 30 मिंट पर प्रारंब होगा सुतक काल के पहले ही मंदिरों के कपाड बंद करी दिये जाते हैं वहाँ पे कुशा अत्वा तुलसी के पत्ते रख दिये जाते हैं और खाने पीने की वस्तुमों में जैसे आटा, चावन, सुका, राशन है जैसे दूद है, दही है, मुरबबा है, अचार है पानी में कुशा अत्वा तुलसी के पत्ते डाल दें और सुतक काल में बालक, ब्रिद, रोगी, गर्वती महलाएं बोजन कर सकती है और ग्रहन काल में अन ग्रहन किसी को भी नहीं करना चाहिए कोई भी पापकरव नहीं करना चाहिए विशेश कर गर्वती महलाओं ने विशेश द्यान रखना है उन्होंने नाकुन, बाल, फल, सब्जी, कपड़ा दी नहीं करना चाहिए और गर में एकांट में बैढ़कर चंद्रमा की शाया उन पे नहीं पढ़ने चाहिए बुगान चंद्रमा के मंदर स्तोत्रों का पाड़ करें नहीं तो ओम नमो भगवती वासु देवाई नमा मंतर क जाप करें और ग्रहन काल में हम सभी को पवित्र नदियों में श्राण करना चाहिए नदियों में नहीं जा सकते गर में पानी में गंगा की जल डालकर श्राण करें और दान कुन्ने अवश्य करें बगवान चंद्रमा के जो भी मंतर स्तोत्रा आते हैं उनका पाड़ करें अपने इस्ट देव की अराधना करें और कुछना कुछ दान अवश्य करें और ग्रहन समाप्त होने के वाड़ सोयम भी साफ जल्द से शनान करें गंगायल डालकर और मंन्दिरों में गरौं में गंगायल का शिर्युराip काम करें और आजमन भी करें और बालक बित रोगी गर्वती महलाएं गर्म पानी से शनान कर सकती है जो अच्छे जिनका स्वास्त ठीक है उन्हें ठंडे पानी से ही शनान करना चाहिए और एक मैं आप से अग्रह करूंगा कि कुछ ना कुछ जोगर के आसपास जुरूरत मंद लोग है उन्हें दान अवश्य करें और कोई भी पापकरम नहीं करें जम आता दी